ओम श्री परमात्मने नमः। अथर्ववेदीय गोपाल पूर्वतापनीयोपनिषद। प्रथम उपनिषद। श्री कृष्ण का पर ब्रह्म तत्व, उनका ध्यान करने योग्य रूप तथा अष्ट अष्ट अक्षर मंत्र। ओम कृष्ण शब्द सत्ता का वाचक है और न शब्द आनंद का। इन दोनों की जहाँ एकता है, वह सच्चिदानंद स्वरूप पर ब्रह्म ही कृष्ण इस नाम से प्रतिपादित होता है। ओम अनायास ही सब कुछ कर सकने वाले सच्चिदानंद स्वरूप श्री कृष्ण को जो वेदांत द्वारा जानने योग्य सबकी बुद्धि के साक्षी तथा संपूर्ण जगत के गुरु हैं, सादर नमस्कार है। हरि ओम। एक समय की बात है, मुनियों ने सुप्रसिद्ध देवता ब्रह्मा जी से पूछा, कौन सबसे श्रेष्ठ देवता है? किससे मृत्यु भी डरती है? किसके तत्व को भली भांति जान लेने से सब कुछ पूर्णतः ज्ञात हो जाता है? किसके द्वारा प्रेरित प्रेरित होकर यह विश्व आवागमन के चक्कर में पड़ा रहता है? इन प्रश्नों के उत्तर में वे प्रसिद्ध ब्रह्मा जी इस प्रकार बोले, निश्चय ही श्री कृष्ण सबसे श्रेष्ठ देवता हैं। गोविंद से मृत्यु भी डरती है। गोपी जन वल्लभ के तत्व को भली भांति जान लेने से यह सब कुछ पूर्णतः ज्ञात हो जाता है। स्वाहा इस माया शक्ति से ही प्रेरित होकर यह संपूर्ण विश्व आवागमन के चक्र में पड़ा रहा है। तब मुनियों ने पूछा, श्री कृष्ण कौन है और वे गोविंद कौन है? गोपीजन वल्लभ कौन है और वह स्वाहा कौन है? यह सुनकर ब्रह्मा जी ने उन मुनियों से कहा, पापों का अपकर्षण अपहरण करने वाले कृष्ण, गौ भूमि तथा वेदवाणी के ज्ञाता रूप से प्रसिद्ध सर्वज्ञ गोविंद, गोपीजन जीव समुदाय की अविद्या कला के निवारक अथवा अपनी ही अंतरांग शक्ति रूप व्रज सुंदरियों में सब ओर से संपूर्ण विद्याओं एवं चौसठ कलाओं का ज्ञान भर देने वाले गोपीजन वल्लभ तथा इनकी माया शक्ति स्वाहा, यह सब कुछ वह पर ब्रह्म ही है। इस प्रकार उस श्री कृष्ण नाम से प्रसिद्ध पर ब्रह्म का जो ध्यान करता है, जप आदि के द्वारा उनके नाम अमृत का रसास्वादन करता है तथा उनके भजन में लगा रहता है, वह अमृत स्वरूप होता है।
अर्थात भगवत भाव को ही प्राप्त हो जाता है। तब उन मुनियों ने पुनः प्रश्न किया, भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करने योग्य रूप कैसा है? उनके नाम अमृत का रसास्वादन कैसे होता है तथा उनका भजन किस प्रकार किया जाता है? यह सब हम जानना चाहते हैं, अतः हमें बताइए। तब वे हिरण्यगर्भ ब्रह्मा जी स्पष्ट शब्दों में उत्तर देते हुए बोले, भगवान का ध्यान करने योग्य रूप इस प्रकार है। ग्वाल बाल का सा उनका वेश है, नूतन जलधर के समान श्याम वर्ण है, किशोर अवस्था है तथा वे दिव्य कल्प वृक्ष के नीचे विराज रहे हैं। इसी विषय में यहाँ ये भी श्लोक है कि भगवान के नेत्र विकसित श्वेत कमल के समान परम सुंदर हैं। उनके श्रीअंगों की कांति मेघ समान के समान श्याम है। वे विद्युत के सदृश तेजोमय पीताम्बर धारण किए हुए हैं। उनकी दो भुजाएँ हैं, वे ज्ञान की मुद्रा में स्थित हैं। उनके गले में पैरों तक लंबी वनमाला शोभा पा रही है। वे ईश्वर हैं, ब्रह्मा आदि देवताओं पर भी शासन करने वाले हैं। गोपों तथा गोप सुंदरियों द्वारा वे चारों ओर से घिरे हुए हैं। कल्प वृक्ष के नीचे वे स्थित हैं। उनका श्री विग्रह दिव्य आभूषणों से विभूषित है। रत्न सिंहासन पर रत्नमय कमल के मध्य भाग में वे विराजमान हैं। कालिंदी सलील से उठती हुई चंचल लहरों को चूम कर बहने वाली शीतल मंद सुगंध वायु भगवान की सेवा कर रही है। इस रूप में भगवान श्री कृष्ण का मन से चिंतन करने वाला भक्त संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। अब पुनः उनके नाम अमृत के रसास्वादन तथा मंत्र जप का प्रकार बतलाते हैं। जलवाचक क भूमि का बीज ल ई तथा चंद्रमा के समान आकार धारण करने वाला अनुस्वर इस सब का समुदाय है। क्लीम यही काम बीज है, इसको आदि में रखकर कृष्ण कृष्णाय पद का उच्चारण करें। यह क्लीम कृष्णाय संपूर्ण मंत्र का एक पद है। गोविंदाय यह दूसरा पद है। गोपीजन यह तीसरा पद है। वल्लभाय यह चौथा पद है और स्वाहा यह पांचवा पद है। पांच पदों का यह क्लीम कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय स्वाहा मंत्र पंचपदी कहलाता है। आकाश, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा और अग्नि इन सब का प्रकाशक अथवा स्वरूप होने के कारण यह चिन्मय मंत्र पांच अंगों से युक्त है। अतः क्लीम कृष्णाय दिवात्मने हृदयाय नमः, गोविंदाय भूय आत्मने शीर्षे स्वाहा।
वल्लभाय चंद्रात्मने कवचाय हुम स्वाहा अग्नयोत्मान्मने अस्त्राय फट। इस प्रकार पंचांगन्यास करके इस पांच पद और पांच अंगों वाले मंत्र का जप करने वाला साधक मंत्रात्मक होने से पर ब्रह्म स्वरूप श्री कृष्ण को प्राप्त होता है। पर ब्रह्म स्वरूप श्री कृष्ण को प्राप्त होता है। द्वितीय उपनिषद, श्री कृष्णोपासना की विधि तथा यंत्र निर्माण का प्रकार। इस विषय में यह श्लोक मंत्र है, जो उपासक क्लीम इस काम बीज को आदि में रखकर कृष्णाय इस पद का, गोविंदाय इस पद का तथा गोपीजन वल्लभाय इस पद का स्वाहा सहित एक ही साथ उच्चारण करेगा, उसे शीघ्र ही श्री कृष्ण मिल, मिलन रूपा सदगति प्राप्त होगी। उसके लिए दूसरी गति नहीं है। इन श्री कृष्ण भगवान की भक्ति ही भजन है। उस भजन का स्वरूप है इस लोक तथा परलोक के समस्त भोगों की कामना का सर्वथा परित्याग करके इन श्री कृष्ण में ही इंद्रियों सहित मन को लगा देना। यही नैष्कर्म वास्तविक संन्यास भी है। उन सच्चिदानंद में भगवान श्री कृष्ण का वैद्यज्ञ ब्राह्मण नाना प्रकार से यजन करते हैं। गोविंद नाम से प्रसिद्ध उन भगवान की अनेक प्रकार से आराधना करते हैं। वे गोपीजन वल्लभ जीव मात्र के अकारण सुहद्र एवं प्रियतम तथा गोप सुंदरियों के प्राणाधार श्याम सुंदर ही संपूर्ण लोकों का पालन करते हैं और संकल्प रूप उत्तम वीर वाले उन भगवान ने ही स्वाहा अपनी माया शक्ति का आश्रय लेकर जगत को उत्पन्न किया है। जैसे संपूर्ण विश्व में फैला हुआ एक ही वायु तत्व प्रत्येक शरीर के भीतर प्राण आदि पांच रूपों से अभिव्यक्त हुआ है, उसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण एक होते हुए भी इस उपयुक्त मंत्र में भिन्न भिन्न नाम से पांच नामों वाले प्रतीत होते हैं। वास्तव में कृष्ण आदि पांच नामों द्वारा एक ही भगवान का प्रतिपादन होता है। तत्पश्चात उन मुनियों ने कहा, संपूर्ण जगत आश्रयभूत गोविंद की उपासना कैसे होती है, इसका उपदेश कीजिए। तब ब्रह्मा जी ने उन प्रसिद्ध मुनियों से तब ब्रह्मा जी ने उन प्रसिद्ध मुनियों से जो पीठ है उसका वर्णन करते हुए कहा, पीठ पर स्वर्णमय अष्टदल कमल बनाए, उसके मध्य भाग कणिका में दो त्रिकोण लिखें जो एक दूसरे से संपुटित हो। इस प्रकार छह कोण होंगे। इन कोणों के मध्य भाग में स्थित जो कणिका है उसमें आदि अक्षर रूप काम बीज का संपूर्ण कार्यों की सिद्धि का अमोघ साधन है उल्लेख करें। फिर प्रत्येक कोण में क्लीम बीज सहित कृष्णाय नमः मंत्र के एक एक अक्षर का अंकन करें। तत्पश्चात ब्रह्म मंत्र अर्थात अष्टादशाक्षर गोपाल विद्या एवं काम गायत्री का यथावत उल्लेख करके आठ वज्रों से घिरे हुए भूमंडल का उल्लेख करें। तत्पश्चात युक्त मंत्र को अंग वासुदेव आदि रुक्मणी आदि स्वशक्ति एवं इंद्र आदि वासुदेव आदि पार्थ आदि तथा निधि आदि आठ आवरणों से आवेष्टित करके उसकी पूजा करें। युक्त आवरणों से परिवेष्टित श्री कृष्ण चंद्र का तीनों संध्याओं के समय ध्यान करके षोडश आदि उपचारों द्वारा सदा उनका पूजन करना चाहिए। इस प्रकार पूजा करने से उपासक को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सब कुछ प्राप्त हो जाता है, सब कुछ प्राप्त हो जाता है। एकमात्र सबको वश में रखने वाले सर्वव्यापी भगवान श्री कृष्ण सर्वथा स्तवन करने योग्य हैं। वे एक होते हुए भी अनेक रूपों में प्रकाशित हो रहे हैं। जो धीर भक्तजन पूर्वोक्त पीठ पर विराजमान उन भगवान का प्रतिदिन पूजन करते हैं, उन्हीं को शाश्वत सुख प्राप्त होता है, दूसरों को नहीं। जो नित्यों के भी नित्य हैं, चेतनों के भी परम चेतन हैं और एक ही सबकी कामनाएं पूर्ण करते हैं, उन भगवान श्री कृष्ण को पूर्वोक्त पीठ में स्थापित करके जो धीर पुरुष निरंतर उनका पूजन करते हैं, उन्हीं को सनातन सिद्धि प्राप्त होती है, दूसरों को नहीं। जो नित्य उत्साह पूर्वक उघत रहकर श्री विष्णु के परम पद स्वरूप इस मंत्र की विधि पूर्वक पूजा करते हैं तथा भगवान के सिवा दूसरी किसी वस्तु की कामना नहीं करते, उनके लिए वे गोपाल रूपधारी भगवान श्याम सुंदर अपना स्वरूप तथा अपना परम धाम तत्काल ही प्रयत्न पूर्वक प्रकाशित कर देते हैं। जो श्री कृष्ण सृष्टि के पारब्रह्म में ब्रह्मा जी को उत्पन्न करते हैं तथा निश्चय ही जो उनके वेद विद्या का उपदेश करके उनसे उसका गान करवाते हैं, समस्त जीवों की बुद्धि को प्रकाश जान प्रकाश देने वाले उन भगवान की शरण में मुमुक्षु पुरुष अवश्य जाए। जो साधक भगवान गोविंद के उस पांच पद वाले सुप्रसिद्ध अष्ट असद अष्टादशाक्षर मंत्र को ओमकार से संपुटित करके जपते हैं, उन्हीं को वे भगवान शीघ्र अपने स्वरूप का साक्षात्कार कराते हैं। अतः संसार बंधन से छूटने की इच्छा रखने वाला मनुष्य नित्य शांति की प्राप्ति के लिए अवश्य ही युक्त मंत्र का जप करे। इस पांच पद वाले मंत्र से ही और भी दशाक्षर आदि मंत्र उत्पन्न हुए हैं जो मनुष्यों के लिए कल्याणकारी हैं। उन दशाक्षर आदि मंत्रों को भी ऐश्वर्य की इच्छा वाले इंद्र आदि देवता न्यास, ध्यान आदि यथावत विधि के साथ जपते रहते हैं। ओम शांति शांति शांति।